Brought to you by KuKu FM. Download the app now.
नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियाँ। आज 8 सितंबर है और आज की तारीख का संबंध है एक सीरियल ब्लास्ट से, जिसकी गुत्थी आज 15 सालों बाद तक उलझी की उलझी है। मालेगांव का वो ब्लास्ट जिसकी तहकीकात Korean movie Memories of Murder की स्क्रिप्ट की तरह नेल बाइटिंग तो रही, लेकिन उस मूवी की तरह किसी निष्कर्ष पर पहुँची नहीं। कम से कम तारीख का ये एपिसोड तैयार होने तक यही हाल रहा। मालेगांव महाराष्ट्र के नासिक ज़िले का एक गाँव जो कस्बा है, छोटा शहर कह सकते हैं, दिल्ली की तुलना में नहीं, लेकिन जिस तरह के शहर हमारे देहात में होते हैं उस हिसाब से छोटा शहर, बड़ा कस्बा, जो 2006 के पहले तक महाराष्ट्र के टेक्सटाइल हब के रूप में विख्यात था। ये गाँव या कस्बा पहले से ही सांप्रदायिक तनाव का केंद्र रहता आया है। अमेरिका द्वारा अफगानिस्तान पर आक्रमण का भी 2001 में यहाँ बड़े पैमाने पर विरोध हुआ था और उन प्रदर्शनों के दौरान 12 मुस्लिम प्रदर्शनकारी मारे भी गए थे। आज का किस्सा शुरू होता है 8 सितंबर 2006 को। वो जुमे का दिन था, साथ ही शब बारात भी थी। मान्यता है कि शब बारात को इबादत करके इंसान हर गुनाह से बरी हो सकता है, इसीलिए दुनिया भर की हर मस्जिद की तरह मालेगांव की मस्जिदों में भी और दिनों से कहीं ज़्यादा भीड़ थी। करीब सवा एक बजे थे, नमाज खत्म हो चुकी थी। इस मस्जिद के पास की एक कब्रगाह में दो विस्फोट हुए। बाद में कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि दो नहीं कुल तीन बॉम्ब फटे थे। विस्फोट में कुल सैंतीस लोग मारे गए और 200 से ज़्यादा जख्मी हुए। जाहिर था कि मरने वालों में अधिकतर मुसलमान ही थे। पुलिस की जांच से पता चला कि इन विस्फोटों में आरडीएक्स, अमोनियम नाइट्रेट और फ्यूल ऑयल का इस्तेमाल किया गया था। सेम वही मिश्रण जो 11 जुलाई 2006 के मुंबई ट्रेन बम ब्लास्ट्स में इस्तेमाल हुआ था। विस्फोटों के बाद 10 सितंबर को दो संदिग्धों के स्केच जारी हुए। 28 नवंबर 2006 को मुंबई पुलिस की डीजीपी पीएस पसरीचा ने कहा, हमने मालेगांव विस्फोट मामले को सफलतापूर्वक हल कर लिया है। हालांकि हम मामले में आठ अन्य संदिग्धों की तलाश कर रहे हैं। आतंकवाद विरोधी दस्ते एटीएस ने 2006 के बीतते बीतते नौ लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया। नूरुल हुदा, रईस अहमद, सलमान फारसी, फरोख मखदूमी, शेख मोहम्मद अली, आसिफ खान, मोहम्मद जाहिद, अबरार अहमद और शब्बीर मसीउल्लाह बत्तीवाला। इन नौ लोगों के संबंध कथित रूप से Student Islamic Movement of India, SIMI और हरकत-उल-जिहाद-ए-इस्लामी हुजी से बताए गए। इनमें से तीन आरोपियों ने साजिश में अपनी संलिप्तता की बात स्वीकार कर ली, लेकिन इन तीन में से दो आरोपी मैजिस्ट्रेट के सामने ये कहते हुए अपने बयान से मुकर गए कि उन्हें दबाव में आकर ये कन्फेशन देना पड़ा था। 2007 में सीबीआई ने भी एटीएस की जांच पर मुहर लगा दी, लेकिन फिर मामले में एक नया मोड़ 2010 में आया जब स्वामी असीमानंद ने 2006 और 2008 के मालेगांव और 2007 के समझौता एक्सप्रेस बम ब्लास्ट में हाथ होने की बात स्वीकारी। हालांकि एटीएस ने शुरुआत में ही हिंदू राष्ट्रवादी समूहों की संलिप्तता से इनकार कर दिया था।
और इसके लिए उन्होंने तब अजीब से तर्क रखे थे, जैसे आरडीएक्स का इस्तेमाल सिर्फ इस्लामिस्ट संगठन ही करते आए हैं। लॉजिक। एटीएस के इस बयान पर तब तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी कहा था कि हिंदुत्ववादी गुटों की भागीदारी को एकदम से रूल आउट करना या रूल इन करना भी अनुचित होगा, किसी भी अति में जाना अनुचित होगा। उन्होंने आगे कहा कि मुझे लगता है कि एक निष्पक्ष जांच होनी चाहिए जो सच्चाई को सामने लाए। खैर, स्वामी असीमानंद के बयान के बाद 2011 में जांच राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए को सौंप दी गई। अभी भी एटीएस द्वारा गिरफ्तार नौ लोग जेल में ही थे। एनआईए के पास केस आने के बाद इन नौ लोगों ने नवंबर 2011 में जमानत की अर्जी डाल दी और इन्हें बेल मिली। उधर एनआईए ने मई 2013 में चार दूसरे ही लोगों को इस मामले में गिरफ्तार कर लिया। ये चार लोग थे मनोहर नबारिया, राजेंद्र चौधरी, धन सिंह और लोकेश शर्मा। इनके खिलाफ 23 मई 2013 को आरोप पत्र दायर किया गया। धन सिंह के तार समझौता एक्सप्रेस और 2008 में हुए एक और मालेगांव विस्फोट से भी जुड़े हुए थे। यू एनआईए ने एटीएस और सीबीआई की जांच को खारिज कर दिया और हिंदुत्ववादी अतिवादियों को घटना का जिम्मेदार बता दिया। एनआईए ने अपने आरोप पत्र में कहा, एटीएस और सीबीआई की पिछली जांच एक फेक बॉम्ब पर केंद्रित थी। 13 सितंबर 2006 को मोहम्मदिया मस्जिद की सीढ़ी पर एक नकली बम मिला था जो फटा नहीं और बम का पता लगाने वाले अधिकारियों ने इसे निष्क्रिय कर दिया। मालेगांव पुलिस ने नकली बम मामले में नूरुल हुड्डा और रईस अली को गिरफ्तार किया था। बाद में मालेगांव विस्फोट मामले में उन पर मामला दर्ज हुआ। बाद में एनआईए ने एक गवाह के हवाले से घटना का ब्यौरा भी दिया, जो कुछ इस तरह था। हमले का निर्णय दक्षिणपंथी हिंदुत्ववादी मॉड्यूल के वरिष्ठ सदस्यों द्वारा लिया गया था, जिनमें आरएसएस के पूर्व प्रचारक सुनील जोशी भी शामिल थे, जिनकी बाद में उनके ही साथियों द्वारा कथित तौर पर हत्या कर दी गई। बहुत सनसनीखेज केस था ये। कालसांगरा और शर्मा को घटना को अमल में लाने का काम सौंपा गया था और इन दोनों ने चौधरी धन सिंह और मनोहर सिंह को बम प्लांट करने के लिए बोला। इस टीम ने पहले मालेगांव की रेकी की। धमाकों के दिन शर्मा टीम को मालेगांव ले गए, जहां कालसांगरा ने उन्हें आरडीएक्स और मुसलमानों की तरह भेष बदलने के लिए कपड़े दिए। कालसांगरा, धन सिंह, मनोहर सिंह और चौधरी बड़ा कब्रिस्तान के पास हमीदिया मस्जिद के पास साइकिल पर बम रखने के लिए गए। शर्मा फिर बाकी तीनों को इंदौर वापस ले गए। दूसरी तरफ एटीएस ने 2006 में कहा था कि विस्फोट सांप्रदायिक दंगे भड़काने के लिए मुस्लिम युवकों द्वारा किए गए थे। बमों के लिए आरडीएक्स पाकिस्तान से आया था और एक पाकिस्तानी नागरिक मुजम्मिल ने उन्हें मालेगांव में इकट्ठा किया था। आरोपी नूरुल हुदा, रईस अली और अबरार अहमद द्वारा एक एक बम लगाया गया था। यवतमाल के एक इमाम जाहिद मजीद ने बम लगाया और उसी दिन लौट आया। एक बैटरी की दुकान का मालिक शबीर मसीउल्लाह भी इस साजिश का हिस्सा बताया गया था। ये एटीएस की कहानी थी। लेकिन एटीएस की इस थ्योरी में दो दिक्कतें थी। पहली, विस्फोट के समय शब्बीर मसीउल्लाह एक अन्य मामले में मुंबई क्राइम ब्रांच की हिरासत में था। और दूसरी दिक्कत यह थी कि लगभग 250 यवतमाल निवासियों ने यह कहते हुए हलफनामा दायर कर दिया था कि मजीद उस समय कस्बे में ही था और यवतमाल और मालेगांव के बीच करीब 11 घंटे या साढ़े चार सौ किलोमीटर की दूरी है। उस टाइम रोड्स और ख़राब होती थी, अभी भी रास्ता बहुत अच्छे से बना नहीं है। इसके बाद एनआईए ने एटीएस द्वारा आरोपी ठहराए गए नौ लोगों को क्लीन चिट देकर उनको बरी करने के लिए अर्जी दे डाली।
वहीं एटीएस द्वारा उनके गिरफ्तार किए गए नौ आरोपियों को बरी करने का विरोध किया जाने लगा। हालांकि बाद में एनआईए ने कहा कि नौ आरोपी बरी नहीं हो सकते क्योंकि सीबीआई और एटीएस ने उन पर आरोप लगाया है और अंत में एनआईए ने यह भी कहा कि वो इन नौ आरोपियों को बरी करने का समर्थन या विरोध नहीं करती है। अंततः 25 अप्रैल 2016 को महाराष्ट्र संगठित अपराध नियंत्रण अधिनियम मकोका अदालत ने इन नौ आरोपियों को बरी कर दिया। एनआईए ने तब कोर्ट में कहा कि उनके पास इन नौ आरोपियों के खिलाफ सबूत नहीं है। आरोपियों के दो सेट्स के चलते 14 दिसंबर 2017 को Bombay High Court ने एक सुनवाई के दौरान कहा भी कि एनआईए के निष्कर्ष सीबीआई और एटीएस जैसी सक्षम जांच एजेंसियों से इतने अलग कैसे हो सकते हैं। जब एटीएस और सीबीआई ने नौ लोगों को आरोपित किया तो एनआईए इस निष्कर्ष पर कैसे पहुंची कि दोनों जांच गलत थी और फिर आरोपियों के एक नए सेट का नाम लिया जाने लगा। ये कैसे हुआ? जुमे के दिन हुए इस ब्लास्ट का लेटेस्ट अपडेट भी जुमे के दिन का ही है, तारीख 14 जून 2019। इस दिन Bombay High Court ने एनआईए वाले सेट को जमानत दे दी। एनआईए वाले सेट का मतलब जिन चार लोगों को एनआईए ने गिरफ्तार किया था उन्हें। न्यायाधीशों ने कहा कि याचिकाएं स्वीकार की जाती हैं, आवेदकों को पचास हजार रुपए के नकद मुचलके पर रिहा किया जाता है। आवेदकों को हर सुनवाई के दौरान विशेष अदालत में उपस्थित होना होगा और आवेदक या आरोपी इस दौरान न तो सबूतों से छेड़छाड़ करेंगे न ही गवाहों से संपर्क करेंगे। इससे पहले स्पेशल कोर्ट ने इन चारों की जमानत की अर्जी नामंजूर की थी। अब आपके समझ में आ गया होगा कि क्यों हमने शुरू में ही केस की तुलना मेमोरीज ऑफ मर्डर मूवी से की थी। अच्छी मूवी है, नहीं देखी है तो पहली फुर्सत में देख सकते हैं। अभी के लिए विदा, कल मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। तारीख के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी दर्पण ने और कैमरा पर इसे रिकॉर्ड किया था हमारे साथी राशिद ने। चलते चलते एक मैसेज वो भी जो हम लगातार इन दिनों आपको देने की कोशिश कर रहे हैं, Lallantop UP इस चैनल पर, इस नए चैनल पर जो हम आपके लिए लेकर आए हैं, हमारी तमाम ग्राउंड रिपोर्ट्स यूपी की आप देख सकते हैं। वहाँ सौरभ द्विवेदी पूछ रहे हैं क्या हाल है यूपी और यूपी ने उन्हें क्या बताया। अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको करना होगा इस चैनल को सब्सक्राइब। देखते रहिए The Lallantop.